नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही सिंपल, इजी और खाने में बहुत ही टेस्टी raw mango rice की रेसिपी। Raw mango rice बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है ये raw mango यानी कच्चा आम ले लिया है मैंने यहाँ पर। ये kachhe aam को अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद इसको छील कर और इसे हमें कद्दूकश करना है। मैंने यहाँ पर एक छोटे साइज़ का कच्चा आम यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। जितना आपको खटास चाहिए चावलों में उसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर आम ले लें। आम को हम कद्दूकश करके ले लेंगे। चाहे तो आप आम को छोटे पीसेस में कट करके उसके पेस्ट भी बना सकते हैं मिक्सी में ग्राइंड करके। तो मैं आपको कद्दूकश कर रही हूँ। अब चावल बनाने के लिए मैंने गैस पर रख दी है कढ़ाई। मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा ऑयल। अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड सीड्स यानी मोटी वाली सरसों। अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच चने की दाल और इनको अच्छे से हम भून लेंगे। गैस को मीडियम हीट पे रखेंगे ताकि सारी चीज़ें हमारी जल ना जाएं। एक बड़ा चम्मच ऐड कर देंगे इसमें उड़द दाल। इसको भी हम साथ में ही भून लेंगे। हल्का हल्का भून लें इसे आप ताकि कच्चापन इसका निकल जाए। अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल। अब इसमें ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच मूंगफली। मैंने यहाँ पर कच्ची मूंगफली यूज़ करी है। मीडियम हीट पर ही इसे हमें भूनना है ताकि मूंगफली भी हमारे अच्छे से रोस्ट हो जाए। अब इसमें ऐड कर देंगे सूखी साबुत लाल मिर्चें और इसे हम मिक्स कर लेंगे। हल्का हल्का इसको भून लेंगे। गैस को आप तेज आंच पे करके इसको भूनेंगे तो ये चीज़ें हमारी जल भी सकती हैं। तो गैस को लो टू मीडियम हीट पर करके ही इसको आप पकाएं। कुछ देर पकाने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दी थोड़ी सी करी लीव्स। मूंगफली भी हमारी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रही मूंगफली हमारी। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, करीबन वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर मैंने ऐड कर दिया इसमें। मिक्स कर लेंगे इसको। अब इसमें ऐड कर देंगे कद्दूकश किया हुआ कच्चा आम। जितनी खटास आपको चावलों में चाहिए उसके अकॉर्डिंग ही कच्चा आम यहाँ पर ऐड कर दें आप और इसको हम हल्का हल्का पका लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को बीच में से स्लिट करके इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चावलों के हिसाब से भी नमक इसमें आप डाल दें। इसको हल्का हल्का हम पका लेंगे। कुछ देर पकाने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी स्टीम्ड राइस। तो दो कप पके हुए चावल मैं इसमें ऐड कर दूंगी। ये देखिए एकदम खिले खिले चावल मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। बहुत ही बढ़िया ये चावल की रेसिपी बनती है, ट्राई ज़रूर करें। इस समय raw mango सीजन में है तो उसको आप इजीली बना सकते हैं। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से।
इन raw mango rice को आप सर्व कीजिए दही के साथ, रायते के साथ या फिर पापड़ के साथ, या फिर ऐसे ही इसे आप खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और झटपट से ये बन भी जाते हैं। अगर आपके पास स्टीम्ड राइस पहले से ही बने हुए रखे हैं तो इसको बनाने में सिर्फ 10 मिनट ही लगते हैं, झटपट से ये बन जाते हैं। तो इस तरीके से हमारे ये raw mango rice बनकर तैयार हो गए हैं। आपको इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो तैयार है हमारे raw mango rice. तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।